नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में हम लोग मौर्योत्तर काल, ब्राह्मण साम्राज्य, विदेशी आक्रमण, कलिंग राज खारवेल, मौर्योत्तरकालीन कला संस्कृति, कुषाणकालीन साहित्य के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। मौर्योत्तर काल एक सौ सत्तासी ईसा पूर्व से 240 AD तक के काल में भारत की राजनीतिक एकता खंडित रही तथा यह काल मौर्योत्तर काल के नाम से जाना गया। इस काल में मगध सहित भारत के विभिन्न हिस्सों में ब्राह्मण साम्राज्यों शुंग, कण्व, सातवाहन एवं वाकाटक का उदय हुआ तथा विदेशी आक्रमण हुए। इस काल में सशक्त केंद्रीय सत्ता के अभाव में क्षेत्रीय रोजा स्वतंत्र होने लगे, जिनमें कलिंग का राजा खारवेल प्रमुख था। ब्राह्मण साम्राज्य। शुंग वंश। ईसा पूर्व एक सौ नवासी में पुष्यमित्र शुंग ने मगध पर शुंग वंश के शासन की स्थापना की एवं ईसा पूर्व एक सौ उनचास में मरने से पूर्व 36 वर्षों तक शासन किया। पुष्यमित्र शुंग अंतिम मौर्य शासक बृहद्रथ का सेनापति था तथा उसने उसकी हत्या कर शासन पर कब्जा किया। कालीदास के मालविकाग्निमित्रम में पुष्यमित्र शुंग को कश्यप गोत्र का ब्राह्मण माना गया है। इतिहासकार तारानाथ तथा पाणिनि ने भी उसके ब्राह्मण होने की पुष्टि की है। पाटलिपुत्र से दूर होने के कारण मगध के एक प्रांत अवंती पर नियंत्रण करने में कठिनाई के कारण पुष्यमित्र शुंग ने विदिशा को अपनी दूसरी राजधानी बनाया। पुष्यमित्र शुंग ने एक सैन्य क्रांति द्वारा सत्ता हथियाने के समय तथा अपने अंतिम दिनों में कुल दो अश्वमेध यज्ञ किए। अश्वमेध घोड़े को सिंधु नदी के तट पर यवनों द्वारा पकड़ लिए जाने के कारण पुष्यमित्र के नाती वसुमित्र के नेतृत्व में शुंग सेना ने यूनानियों को परास्त कर दिया। पुष्यमित्र शुंग ने साम्राज्य विस्तार के तहत विदर्भ शासक यज्ञसेन को जीत लिया। कालीदास के नाटक मालविकाग्निमित्रम में विदर्भ की राजकुमारी मालविका एवं अग्निमित्र, पुष्यमित्र का पुत्र के प्रेम संबंध एवं शुंगों द्वारा विदर्भ की जीत का विवरण दिया गया है। बौद्ध साहित्य दिव्यदान में पुष्यमित्र को बौद्धों पर अत्याचार करने वाला बताया गया है। पुष्यमित्र शुंग ने भारहुत एवं सांची के स्तूपों का पुनर्निर्माण कराया। शुंग वंश का अंतिम शासक देवभूति था, जिसकी हत्या तिहत्तर ईसा पूर्व में उसके ब्राह्मण मंत्री वासुदेव ने कर दी तथा इसी के साथ इस वंश का शासन समाप्त हो गया।
शुंगकाल में भागवत संप्रदाय का पुनरुत्थान हुआ। इस काल में हिंदुओं के देवमंडल में वासुदेव कृष्ण की प्रधानता स्थापित हुई। इस काल में ब्राह्मण धर्म भागवत धर्म के नाम से प्रसिद्ध था। इसी काल में पतंजलि ने पाणिनि के अष्टाध्यायी पर टीका ग्रंथ महाभाष्य लिखी। वैदिक धर्मशास्त्र के सर्वाधिक महत्वपूर्ण स्मृति ग्रंथ मनुस्मृति की रचना इसी काल में हुई। विदिशा के शिल्पियों ने इसी काल में सांची स्तूप के द्वारों का निर्माण किया। भाजा के विहार, बोध गया की वेष्टिनी तथा बेसनगर में गरुड़ध्वज स्तंभ आदि शुंगकालीन कला के उत्कृष्ट नमूने हैं। कण्व वंश। इस वंश की स्थापना वासुवेद ने तिहत्तर ईसा पूर्व में की। इस वंश का शासन मात्र 45 वर्ष रहा, जिसमें चार शासकों ने राज्य किया। इस वंश का तीसरा शासक नारायण कण्व एक अयोग्य एवं निर्बल शासक था। इसके कार्यकाल में मगध साम्राज्य का विस्तार मात्र बिहार एवं पूर्वी उत्तर प्रदेश के कुछ इलाकों तक रह गया। कण्व वंश ने ब्राह्मण धर्म की पुनर्स्थापना में भारी योगदान दिया। 27 ईसा पूर्व में इस वंश के अंतिम शासक सुशर्मा की हत्या कर उसके सेनापति सिमुक ने इस वंश के शासन का अंत कर दिया। सातवाहन वंश। दक्कन में महाराष्ट्र एवं आंध्र प्रदेश के अधिकांश भागों को मिलाकर ईसा पूर्व 27 में सिमुक ने सातवाहन वंश के शासन की स्थापना की। यह राज्य अत्यंत शक्तिशाली था तथा इसे आंध्र भी कहा जाता है। इस राज्य की राजधानी प्रतिष्ठान आधुनिक आंध्र प्रदेश के औरंगाबाद जिले में थी। इस वंश के संस्थापक सिमुक ने बारह ई शून्य तक राज किया। गौतमी पुत्र शतकर्णी, वशिष्ठ पुत्र पुलवामी एवं यज्ञ श्री शतकर्णी आदि इस वंश के प्रमुख प्रसिद्ध शासक हुए। गौतमी पुत्र शातकर्णी को पश्चिम का स्वामी कहा गया है। गौतमी पुत्र ने दो अश्वमेध एवं एक राजसूय यज्ञ किए। गौतमी पुत्र शातकर्णी ने अपने शासनकाल के अठारहवें वर्ष में नासिक में एक गुफा तपस्वियों को प्रदान की। गौतमी पुत्र शतकर्णी ने अपने शासन के चौबीसवें वर्ष में ब्राह्मणों को भूमि अनुदान देने की प्रथा आरंभ की।
सातवाहन समाज मातृसत्तात्मक था तथा उनकी भाषा प्राकृत एवं लिपि ब्राह्मी थी। प्रसिद्ध साहित्यकार हाल एवं गुणाढ्य इसी काल में थे। हाल ने गाथा सप्तशतक एवं गुणाढ्य ने बृहत्कथा जैसे ग्रंथों की रचना की। सातवाहन शासकों ने सीसा, चांदी, तांबा एवं पोटीन के सिक्के चलाए। कार्ले का चैत्य, अजंता एलोरा गुफाओं का निर्माण एवं अमरावती कला का विकास कला के क्षेत्र में सातवाहनों के उल्लेखनीय योगदान हैं। गौतमी पुत्र शातकर्णी की माता गौतमी वलश्री के नासिक अभिलेख में यह उल्लिखित है कि उसके पुत्र के घोड़े तीन समुद्रों का पानी पीते थे। गुणाढ्य रचित बृहत्कथा से बाद में संस्कृत भाषा में कथा सरित्सागर एवं कथाकोश नामक प्रसिद्ध ग्रंथों की रचना हुई। वाकाटक वंश। सातवाहनों के पतन एवं छठी शताब्दी के मध्य में चालुक्यों के उदय होने तक दक्कन में वाकाटक ही मुख्य शक्ति थे। वाकाटक शक्ति के संस्थापक विंध्य शक्ति के पूर्वजों एवं उनके उद्गम स्थान के विषय में कोई विशेष जानकारी उपलब्ध नहीं है। विंध्य शक्ति को विष्णुवृद्धि गोत्र का ब्राह्मण माना जाता है। वाकाटक शासन तीसरी शताब्दी के अंत में प्रारंभ हुआ एवं पांचवीं शताब्दी के अंत तक चला। पुराणों के अनुसार विंध्य शक्ति के पुत्र प्रवरसेन ने अश्वमेध यज्ञ किया एवं उसके कार्यकाल में वाकाटक साम्राज्य बुंदेलखंड से लेकर दक्षिण में हैदराबाद तक विस्तृत था। वाकाटक शासक साहित्य एवं कला के प्रेमी थे। प्रवरसेन ने एक प्रसिद्ध कृति सेतुबंध की रचना की। हिंद यूनानी सिक्के यूनानियों से संपर्क होने से पूर्व भारतीय आहत मुद्राएं पंच मार्क कॉन्स प्रयोग में लाते थे। उन पर कोई मुद्रालेख नहीं होता था। यवनों द्वारा ऐसे सिक्के प्रचलित किए गए जिन पर एक ओर राजाओं की आकृति और दूसरी ओर किसी देवता की मूर्ति या कुछ अन्य चिन्ह उत्कीर्ण थे। इस पद्धति को भारतीय शासकों ने भी अपनाया। भारत में सोने के सिक्के जारी करने वाले प्रथम शासक वंश हिंद यूनानी थे। विदेशी आक्रमण। हिंद यूनानी। सिकंदर ने अपने पीछे एक विशाल साम्राज्य छोड़ा जिसमें मैसेडोनिया, सीरिया, बैक्ट्रिया, पार्थिया, अफगानिस्तान एवं पश्चिमोत्तर भारत के कुछ प्रदेश शामिल थे। इस साम्राज्य का काफी बड़ा भाग सेल्यूकस के अधीन रहा।
ईसा पूर्व 250 में बैक्ट्रिया के गवर्नर डियोडोटस एवं पार्थिया के गवर्नर ओरेक्सस ने अपने आप को स्वतंत्र घोषित कर दिया। डियोडोटस के वंश के एक शासक डेमेट्रियस ने ईसा पूर्व एक सौ तिरासी में मौर्योत्तर काल का प्रथम यूनानी आक्रमण किया। डेमेट्रियस ने पंजाब का एक बड़ा हिस्सा जीत लिया एवं साकल को अपनी राजधानी बनाई। किंतु डेमेट्रियस जिस वक्त भारत में व्यस्त था, स्वयं बैक्ट्रिया में यूक्रेटाइड्स के नेतृत्व में विद्रोह हो गया एवं उसे बैक्ट्रिया से हाथ धोना पड़ा। उसका शासन पूर्वी पंजाब एवं सिंध पर ही रहा गया। यूक्रेटाइड्स भी भारत की ओर बढ़ा और कुछ भागों को जीतकर उसने तक्षशिला को अपनी राजधानी बनाया। इस प्रकार भारत में यवन साम्राज्य अब दो कुलों डेमेट्रियस एवं यूक्रेटाइड्स के वंशों में बंट गया। सबसे प्रसिद्ध यवन शासक मिनांडर ईसा पूर्व 160 से 120 था, जो बौद्ध साहित्य में मिलिंद के नाम से प्रसिद्ध है। Periplus of the Erythraean Sea के उल्लेखानुसार मिनांडर के सिक्के भड़ौच के बाजारों में खूब प्रचलित थे। इसके अलावा काबुल से मथुरा बुंदेलखंड तक से मिनांडर के सिक्के प्राप्त हुए हैं। बौद्ध ग्रंथ मिलिंद पान्हो के अनुसार मिनांडर ने भिक्षु नागसेन से बौद्ध धर्म में दीक्षा ली। मिनांडर की राजधानी साकल शिक्षा का प्रसिद्ध केंद्र थी और वैभव एवं ऐश्वर्य में पाटलिपुत्र से समानता रखती थी। यूनानियों के शासन का अंत सीथियनों, शकों द्वारा किया गया। गार्गी संहिता के अनुसार ज्योतिष के क्षेत्र में भारत यूनान का ऋणी है। भारतीयों ने यूनानियों से ही कैलेंडर प्राप्त किया। तक्षशिला के यवन राजा एंटियार्किडास के राजदूत हेलियोडोरस ने, जो कि भागवत धर्म का अनुयायी था, देवों के देव वसुदेव, विष्णु के अवतार कृष्ण का बेसनगर विदिशा में एक गरुड़ध्वज स्थापित किया। हिंद यूनानियों ने उत्तर पश्चिम में यूनान की प्राचीन कला हेलिनिस्टिक आर्ट का खूब प्रचलन किया। भारत की गंधारकला शैली पर उपरोक्त की स्पष्ट छाप देखी जा सकती है। हिंद पार्थियन। ईसा पूर्व पहली शती के अंत में पार्थियन नामों वाले कुछ शासक पश्चिमोत्तर भारत पर राज कर रहे थे। इन्हें भारतीय स्रोतों में पहलव कहा गया है। पहलव शक्ति का वास्तविक संस्थापक मिथ्रिडेट्स एक था, जो कि यूक्रेटाइड्स का समकालीन था। भारत में पहला पार्थियन शासक माउस था, जिसने ईसा पूर्व 90 से ईसा पूर्व 70 तक राज किया।
इस वंश का सर्वाधिक शक्तिशाली शासकम गोंडोफर्निस गुणफर्न था, जिसने 20 से 41 ई शून्य के दौरान शासन किया। पैंसठ ई शून्य के हजारा जिले के पंचतर अभिलेख एवं उनासी ई शून्य के तक्षशिला अभिलेख के अनुसार कुषाणों ने भारत में हिंद पार्थियन शासन का अंत किया। शक शकों का मूल निवास स्थान मध्य एशिया की सरदारिया नदी का तट था। ईसा पूर्व एक सौ पैंसठ में शकों का कबीला उत्तर पश्चिम चीन में निवास करने वाले एक अन्य कबीले यूची द्वारा अपने मूल स्थान से खदेड़ दिया गया। शकों ने इसके बाद बैक्टिया, पार्थिया आदि पर आक्रमण किया। शक आगे बढ़े एवं हिंद पार्थियन से उनका संघर्ष हुआ। भारत में शक शासक स्वयं को क्षत्रप कहते थे। शक शासक भारत में दो शाखाओं उत्तरी क्षत्रप, तक्षशिला एवं मथुरा तथा पश्चिमी क्षत्रप, नासिक एवं उज्जैन में बंटे थे। उज्जैन के एक स्थानीय राजा द्वारा शकों को अट्ठावन ईसा पूर्व में पराजित कर खदेड़ दिया गया तथा उसके द्वारा विक्रमादित्य की उपाधि धारण की गई। उपर्युक्त के पश्चात भारतीय इतिहास में विक्रमादित्य एक लोकप्रिय उपाधि हो गई एवं कम से कम चौदह शासकों ने यह उपाधि धारण की। उज्जैन के शक क्षत्रपों में चष्टन सर्वाधिक प्रसिद्ध है। विक्रमादित्य द्वारा शकों पर विजय की स्मृति में सत्तावन ईसा पूर्व में विक्रम संवत चलाया गया। शक वंश का सबसे प्रतापी शासक रुद्रदामन 130 से 150 ई शून्य था। रुद्रदामन के सिक्कों एवं जूनागढ़ अभिलेख से ज्ञात होता है कि उसने महाक्षत्रप की उपाधि धारण की थी। रुद्रदामन ने कठियावाड़ की सुदर्शन झील का पुनर्निर्माण करवाया। चौथी शताब्दी ई शून्य के अंत में गुप्त सम्राट चंद्रगुप्ती विक्रमादित्य ने मालवा एवं काठियावाड़ को जीतकर शकों की सत्ता समाप्त कर दी। भारत की जनसंख्या में उपलब्ध सिथी द्रविड़ अंश शकों एवं भारतीयों के मिश्रण का ही परिणाम है तथा समाज में शकद्वीपीय ब्राह्मणों की एक शाखा पाई जाती है। रुद्रदामन संस्कृत भाषा और अलंकार शास्त्र का प्रकांड पंडित था। उसने संस्कृत भाषा के पहले नाटक की रचना कराई। कुषाण द्वितीय शताब्दी ईसा पूर्व में चीन के सीमांत प्रदेशों में रहने वाली यूची जनजाति को एक अन्य बर्बर जनजाति हूण ने खदेड़ दिया। यूची ने मध्य एशिया में शरण ली। कुछ समय पश्चात यूची का पांच शाखाओं में विभाजन हो गया। इन्हीं शाखाओं में एक का नाम कुषाण था। कालांतर में कुषाणों ने यूची की शेष शाखाओं पर विजय प्राप्त कर ली। कुजुल कडफिसस कुषाण वंश का प्रथम शासक था। उसने अफगानिस्तान और तक्षशिला के आसपास के भूभागों पर कुषाण साम्राज्य की सुदृढ़ नींव डाली। भारत के आंतरिक भाग में कुषाण साम्राज्य को संगठित करने का श्रेय इस वंश के अगले शासक विम कडफिसस को प्राप्त है। उसने कश्मीर, पंजाब एवं सिंध आदि राज्यों पर अधिकार जमाया। इस वंश का सबसे महत्वपूर्ण शासक कनिष्क था, जो अठहत्तर ई शून्य में गद्दी पर बैठा। कनिष्क ने अठहत्तर ई शून्य में शक संवत का प्रतिपादन किया। वर्तमान में भी भारत सरकार द्वारा इसे ही प्रयोग में लाया जाता है। कनिष्क ने अपने राज्य का विस्तार मगध तक किया। कनिष्क के साम्राज्य में अफगानिस्तान, सिंध का भाग, बैक्ट्रिया एवं पार्थिया के प्रदेश सम्मिलित थे। कनिष्क ने कश्मीर को जीतकर अपने साम्राज्य में मिला लिया तथा एक नए नगर कनिष्कपुर की स्थापना की। कनिष्क का सबसे प्रसिद्ध युद्ध चीन के शासक के साथ हुआ एवं अंततः वह मध्य एशिया में काशगर, यारकंद एवं खोतन आदि प्रदेशों पर अधिकार करने में सफल रहा। कनिष्क ने पुरुषापुर, पेशावर को अपनी राजधानी बनाया। मथुरा कनिष्क की द्वितीय राजधानी थी। कनिष्क की प्रारंभिक मुद्राओं पर यूनानी देवता हेलियोज, सूर्य तथा भया, चंद्रमा के चित्र अंकित हैं। वह बौद्ध धर्म के महायान संप्रदाय का अनुयायी था। कनिष्क ने अपने राजकवि एवं बौद्ध विद्वान अश्वघोष, जिसे वह पाटलिपुत्र से लाया था, से बौद्ध धर्म में दीक्षा ली। कनिष्क ने अपने शासनकाल में कश्मीर के कुंडलवन में चतुर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन करवाया। तिब्बती लेखक तारानाथ के अनुसार चतुर्थ बौद्ध संगीति में बौद्ध धर्म के 18 संप्रदायों के विवादों का निपटारा हुआ। कनिष्क की राजसभा में वसुमित्र एवं अश्वघोष आदि बौद्ध दार्शनिक थे।
नागार्जुन जैसे प्रकांड पंडित एवं राज चिकित्सक चरक भी कनिष्क की राजसभा के रत्न थे। मंथर जैसा बुद्धिमान राजनीतिज्ञ कनिष्क का मंत्री एवं अजेसिलास यूनानी उसका इंजीनियर था। कुषाण वंश का अंतिम शासक वासुदेव था। कुषाण वंश ने भारतीय इतिहास में स्वर्ण की सर्वाधिक शुद्धता वाले सिक्के चलाए। कनिष्क ने तक्षशिला के पास सिरसुख नामक एक नए नगर की स्थापना की। कलिंग राज खारवेल। प्राचीन भारत में गंजाम एवं पुरी जिले, कटक के कुछ हिस्से तथा उत्तर पश्चिम के कुछ प्रदेशों में कलिंग का राज्य विस्तृत था। कभी-कभी दक्षिण के तेलुगु भाषी क्षेत्र भी इसमें शामिल हो जाते थे। अशोक के निधन के तुरंत बाद यह राज्य स्वतंत्र हो गया एवं चेदी वंशीय ब्राह्मणों का शासन कायम हुआ। चेदी वंश का सर्वाधिक विख्यात शासक खारवेल था। राजा खारवेल के संबंध में जानकारी उदयगिरी, भुवनेश्वर के समीप पहाड़ी में स्थित हाथी गुम्फा अभिलेख से होती है। राजा खारवेल जैन धर्म का अनुयायी था तथा उसे भिक्षुराज भी कहा गया है। मौर्योत्तरकालीन कला संस्कृति। बौद्ध ग्रंथ महावस्तु के अनुसार राजगृह में 36 प्रकार के शिल्पी रहते थे। मिलिंद पान्हों में जिन 75 व्यवसायों का विवरण दिया गया है, उनमें से 60 शिल्प से संबंधित हैं। इस काल में कुषाणों ने गंधार कला शैली का विकास किया। इस काल में मथुरा मूर्ति निर्माण कला का केंद्र था। वेनसांग ने कनिष्क के 178 विहारों तथा स्तूपों का वर्णन किया है। ईसा पूर्व पहली शताब्दी के अंत में मथुरा में जैनियों ने एक विशेष कलाशैली को जन्म दिया जो मथुरा कला के नाम से विकसित हुआ। ईसा पूर्व दूसरी शताब्दी में दक्कन में अमरावती कला का विकास हुआ। मौर्योत्तरकालीन चित्रकला के उदाहरण अजंता की गुफा संख्या 9 एवं 10 में मिलते हैं। अजंता की गुफा संख्या 9 में 16 उपासकों को स्तूप की ओर बढ़ते हुए दिखाया गया है। गुफा संख्या 10 में जातक कथाएं अंकित हैं। कुषाणकालीन साहित्य। अश्वघोष ने बुद्धचरित संस्कृत भाषा में तथा सूत्रालंकार की रचना की। बुद्धचरित को बौद्ध धर्म का महाकाव्य माना जाता है।
इस काल में अश्वघोष द्वारा रचित काव्य ग्रंथ सौंदरानंद अत्यधिक प्रसिद्ध है। इसमें 18 सर्ग हैं। अश्वघोष ने नौ अंकों वाले प्रसिद्ध नाटक सारिपुत्र प्रकरण की रचना की। कनिष्क के काल के एक और प्रसिद्ध विद्वान नागार्जुन ने शून्यवाद का प्रतिपादन किया। नागार्जुन के शून्यवाद ने शंकराचार्य के मायावाद को प्रभावित किया। नागार्जुन ने अपने ग्रंथ माध्यमिक सूत्र में सृष्टि सिद्धांत, थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी को प्रस्तुत किया। नागार्जुन को भारतीय आइंस्टीन कहा गया। वसुमित्र, कनिष्क की राजसभा का एक और प्रसिद्ध विद्वान, ने बौद्ध धर्म के त्रिपिटक पर महाविभाष सूत्र नामक टीका लिखी। महाविभाष सूत्र को बौद्ध धर्म का विश्वकोश माना जाता है। कनिष्क के राजवैद्य चरक ने चरक संहिता, आयुर्वेदिक ग्रंथ की रचना की। मौर्योत्तरकालीन प्रमुख अभिलेख है। शिनकोट अभिलेख, मिनांदर, तख्तेवी अभिलेख, गोंड फर्निस, पंचतर अभिलेख, कुषाण, जूनागढ़ अभिलेख, रुद्रदामन, नानाघाट अभिलेख, नागिनका, नासिक अभिलेख, गौतमी बलश्री, अयोध्या अभिलेख। धनदेव, बेसनगर अभिलेख, हेलियोडोरस। मौर्योत्तरकालीन प्रमुख रचनाएँ। चरक संहिता, चरक, महाभाष्य, पतंजलि, नाट्यशास्त्र, भरत, कामसूत्र, वात्स्यायन, गाथा सप्तशती, हाल, स्वप्न वासवदत्ता, भास, बुद्ध चरित्र सौंदरनंद, अश्वघोष, मृच्छकटिकम, शूद्रक, मिलिंद पन्हो, नागसेन। गांधार कला एवं मथुराकला में अंतर। गांधार कला, मथुरा कला।
गहरे नीले एवं काले पत्थर का प्रयोग। लाल पत्थर का प्रयोग। संरक्षक शक एवं कुषाण। संरक्षक कुषाण। यथार्थवादी। आदर्शवादी। मुख्यतः बुद्ध की मूर्तियाँ। बौद्ध, जैन तथा ब्राह्मण धर्म से संबंधित मूर्तियाँ। मौर्योत्तरकालीन प्रमुख बंदरगाह। सोपारा। पश्चिमी तट। भड़ौच। गुजरात। देवल। सिंध। कोलूरा। उड़ीसा तट। टेमाटाइल्स। निचली गंगा घाटी। चौल समिल्ला। केरल तट। नौरा मंगलौर। केरल तट। टिंडीस। केरल तट। मुजरिस। केरल तट। कोलवी कोरकई। तमिल तट। पुहार कावेरीपट्टनम। तमिल तट। माघपट्टनम। तमिल तट। कमारा। तमिल तट। मसूलीपट्टनम। आंध्र तट। कोंडूक। आंध्र तट। साइला। आंध्र तट। निट्रिग।